Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं Mother's Day के लिए कोई स्पेशल सा गिफ्ट रेडी कर रही हूँ जो आप इजीली होम में रेडी कर सकते हैं। इसके लिए मैंने Chopping board लिया है और उस पर मैं सबसे पहले जैसो का कोट कर रही हूँ। जैसो की होममेड रेसिपी आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, मैं लिंक अटैच कर दूँगी। सबसे पहले उस पर अच्छी तरह से मैं कोट कर रही हूँ। मैंने स्मॉल साइज़ का यहाँ Chopping board यूज़ किया है, आप डिफरेंट साइजेस यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको ड्राई होने के लिए रखूँगी। ड्राई होने के बाद मैं नैपकिन की हेल्प से इस पर डिकोपाज करूँगी, यानी नैपकिन का डिज़ाइन मैं इस पर कॉपी करूँगी। आप कोई भी डिज़ाइन के नैपकिन टिश्यू यूज़ कर सकते हैं। जितना पार्ट मुझे नैपकिन का यूज़ करना है उसको मैं कट कर रही हूँ according to chopping board size. बहुत सारी डिफरेंट किस्म की नैपकिन डिज़ाइन आते हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे ये डिज़ाइन बहुत डिफरेंट लगा इसलिए मैं ये यूज़ कर रही हूँ। नैपकिन को पेस्ट करने से पहले इसका आप एक्स्ट्रा पार्ट अलग कर लें। मोस्टली इसमें थ्री लेयर्स होती हैं, आप टू लेयर्स अलग कर लें और सिर्फ फर्स्ट लेयर बहुत थिन सी होती है उसको हम यूज़ करेंगे। और इसको मैं Mod Podge की हेल्प से पेस्ट करूँगी। Mod Podge भी बहुत इजी है घर में रेडी करना, इसकी रेसिपी भी मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूँगी। नैपकिन को रिंकल्स और बबल्स से सेव करने के लिए Mod Podge ग्लू को बहुत स्मूथली लगाना है। कॉर्नर से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, मैं एक साथ अटैच नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये नैपकिन का बड़ा पैच है। स्पेशली बिगनर्स के लिए यही बेस्ट है कि वो कॉर्नर से स्टार्ट करें। थोड़ा थोड़ा आप Mod Podge ग्लू लगाते जाएं और अपनी नैपकिन पेस्ट करते जाएं। जहाँ से आपको बबल या रिंकल फील्स हो रहे हैं वहाँ से आप स्लो स्लो रिमूव करते जाएं। इसके लिए आप प्लास्टिक शीट भी यूज़ कर सकते हैं, उसका यूज़ भी मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में दिखाया था, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वो भी देख सकते हैं।
नैपकिन पेस्ट करने के बाद मैं ऊपर वाले पार्ट में टिश्यू की ही कटिंग पेस्ट कर रही हूँ। मैंने नैपकिन में से ही ये ब्रिक्स अलग कर ली हैं, कट कर ली हैं और डिटेलिंग के लिए मैं इनको ऊपर भी थोड़ा सा पेस्ट कर रही हूँ, इससे और अच्छा लुक आएगा। मदर्स डे पे आप डिफरेंट किस्म के Chopping board रेडी कर सकते हैं। हैंडमेड गिफ्ट्स की बात भी बहुत स्पेशल होती है और ये रेडी होके बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। आप इनको ज़रूर ट्राई करिएगा। आप यही टेक्निक पेपर से भी कर सकते हैं। इवन आपको पता नहीं चलेगा कि ये आपने पेस्ट किया है। अगर आप इसका क्लोज़ अप देखेंगे तो एक एक लेयर जो वुड की होगी आपको महसूस होगी। नैपकिन टिश्यू मैंने अच्छी तरह Chopping board पे स्टिक कर दी है। अब मैं इसको ड्राई करूँगी। ड्राई होने के बाद मैं इसके एक्स्ट्रा पार्ट जो कॉर्नर्स थे उनको अच्छे तरीके से क्लीन करूँगी। इसके लिए मैं सैंड पेपर यूज़ कर रही हूँ। अच्छी तरह कॉर्नर पार्ट पे मैं रब करूँगी, इससे एक्स्ट्रा पार्ट नैपकिन्स के बिल्कुल सफाई से अलग हो जाएंगे। इसको रब करते वक्त आपको इस बात का ख्याल रखना है कि ये आप अंदर से बाहर की तरफ रब करें ताकि नैपकिन सफाई से अलग हो सके। जो एक्स्ट्रा पार्ट्स हैं इसके, बाहर से अंदर की तरफ इसको रब नहीं करना। इसी तरह मैं बाकी पार्ट से भी रब करके इसको क्लीन कर लूँगी। आपको मैं इसका क्लोज़अप दिखाती हूँ, ये कितना नीटली अलग हो जाता है। सेम इसी प्रोसेस से मैं बाकी पार्ट भी साफ़ कर रही हूँ।
आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी तरीके से क्लीन हो गया है। इसके बाद मैं लास्ट स्टेप पे इस पे एक और कोट करूँगी मॉड पॉज ग्लू का। इसकी रेसिपी आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, वरना ये बाज़ार में भी इजीली अवेलेबल हैं रेडीमेड। इसका कोट करते वक्त आपको इस बात का ख्याल रखना है, ये भी मैं कॉर्नर से बाहर की तरफ ब्रश कर रही हूँ, यानी मिडल से आपको बाहर की तरफ ब्रश करना है और इसको फिर अगेन ड्राई करने के लिए रख दूँगी। ड्राई करने के बाद इसकी डेकोरेशन करने के लिए मैं इस पे जूट रैप कर रही हूँ। आप डिज़ाइनिंग अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, लेकिन जूट रोप का लुक भी बहुत ही अच्छा आता है। इसी तरह मैं इसको हैंडल में रैप कर दूँगी। स्टिक करने के लिए मैं वाइट ग्लू यूज़ कर रही हूँ, आप लोग ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह हमारा Chopping Board रेडी है और ये बनके बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह है। आप इसको करीब से देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है Chopping Board पे। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी।
Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.